सूर्य नीच के हुए, इसका मतलब है कि आपको अपने जीवन में भगवान राम के गुणों का प्रवाह करने का बल होना चाहिए। भगवान राम के गुणों को समझने के लिए प्रत्येक दिन रात्रि को सोने से पहले आप और आपकी पत्नी और आपके बच्चे कम से कम रामचरितमानस के एक चैप्टर नहीं, एक पन्ने का अभ्यास किया करिए। एक अभ्यास मेरे पास अभी है, कहिएगा तो दिखा दूँगा। यहाँ है, यहीं पड़ा है। भगवान रामचरितमानस भगवान तुलसीदास के द्वारा रचित एक ऐसा ग्रंथ है जिसपे स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे बेवकूफ लोग कभी-कभी कुछ बेवजह की टिप्पणियाँ कर देते हैं। जो इस ग्रंथ को समझता है वो कभी भी किसी जाति विशेष को लेकर के, किसी धर्म विशेष को लेकर के छोटे और ओछेपन की शिकायत नहीं करेगा। यह महान दिव्य ग्रंथ हम सनातनियों को मिला है, जिसका आदर प्रत्येक वर्ण, प्रत्येक जाति, प्रत्येक धर्म और प्रत्येक पंथ के लोगों को करने का एक कर्तव्य मात्र है। यह कर्तव्य ही है कि आप अपने सदग्रंथों की, आपके पूर्वजों के द्वारा लिखी गई ग्रंथों की बातों को अपने जीवन में आत्मसात करने की आवश्यकता है। जब कभी भी आप अपने ही सांस्कृतिक और संस्कृति के साथ असुरक्षा का भाव पैदा करते हैं, आपको पता नहीं है कि आप कितने पतन के गर्त में गिरते जाते हैं। हमारे सदग्रंथों की सुरक्षा, उनका पठन पाठन, उनकी पूजा, उनके लिखी गई बातों का अपने जीवन में उतारने का अभ्यास प्रत्येक सिर्फ सनातनी का नहीं है, ये प्रत्येक व्यक्ति का जो जिस धर्म से आता है उसको अपने सदग्रंथों की सुरक्षा की जिम्मेदारी खुद लेनी चाहिए। और जो व्यक्ति धर्म ग्रंथों के नाम पर समाज को बंटवारे या बांटने का काम करता है उनको जेल में ठूंस देना चाहिए। ऐसी स्थिति, चाहे वो किसी भी वर्ग का व्यक्ति हो, चाहे वो किसी भी जाति से, संप्रदाय से, धर्म से आता हो, जब व्यक्ति अपने सदग्रंथ और अपने पुराणों की सुरक्षा नहीं कर सकता, ऐसे व्यक्ति को कभी भी तिरस्कृत ही कर देना चाहिए, अन्यथा कम से कम उन्हें अपने सदग्रंथों का पाठ अवश्य पढ़ लेना चाहिए। मैं निश्चित रूप से पूरे भरोसे के साथ इस बात का कहने वाला बनता हूँ कि हमारे सदग्रंथों में कभी भी किसी भी तरीके से अगर समझदारी से उनका पठन पाठन किया जाए, उसमें एक बार भी किसी को न तो छोटा और न तो किसी को बड़ा दिखाया गया है। ये साक्षात धर्म की प्रतिमूर्ति है और धर्म को धारण करने वाले ग्रंथ हमें हमेशा सच्चाई का मार्ग ही दिखाते हैं। जब कभी भी आप उत्तर से विहीन होते हैं तो ये सदग्रंथ ही हमें उत्तर तक हमारे पहुँचाने का मार्ग तय करते हैं। इनके प्रति कभी भी ओछेपन की स्थिति में आकर के अपने आप को कमजोर ना करिए और इनका हमेशा ही आदर करिए। अगर आप लोगों को कभी भी किसी भी सदग्रंथ की कभी भी आवश्यकता पड़े, मुझे बेझिझक फोन और व्हाट्सएप कर सकते हैं। आप लोगों को धर्म के लिए मैं एक बात कहूँ, दरअसल सदग्रंथों का दान सबसे बड़ा दान होता है। आप अगर अपनी कुंडली में गुरु को मजबूत करना चाहते हैं तो किसी वेद पढ़ने वाले व्यक्ति को या वेद अध्ययन करने वाले विद्यार्थी को कम से कम उसे ऐसे सदग्रंथों का दान करिए। इससे आपकी कुंडली में ज्योतिषीय तत्व के आधार पर अगर कहूं तो गुरु तत्व मजबूत होता है। और मैं आप लोगों को विनयपूर्वक एक बात कहूंगा, अपने ग्रंथों के प्रति सम्मान का भाव जागृत करिए और उनको अपने घर में स्थान दीजिए। कम से कम अगर पढ़ सकते हैं तो एक पेज अवश्य पढ़ा करिए। इससे कम से कम आपको कोई कभी भी आपके धर्म मार्ग से विचलित तो नहीं ही कर पाएगा और कम से कम आप हमेशा ही ज्ञान के बल पे बलवान ही होते रहेंगे। ये सदग्रंथ हमें कभी बांटने का काम नहीं किए हैं। हां, निश्चित रूप से कुछ छोटी मानसिकता के लोगों ने उसका गलत अर्थ निकाल करके हमारे बीच फूट पैदा करने की कोशिश अवश्य की है। इनका इसमें कोई दोष नहीं है। अगर आपने उसका गलत तरीके से भेदन किया है तो उसमें उस सदग्रंथ का कोई दोष नहीं है। आवश्यकता उसको खुले कपाट से पढ़ने की है।